आप सभी का स्वागत है Saptarishis Astrology में। और ये हमारा वीडियो सीरीज़ है बिगनर्स के लिए। ज्योतिष में जो बिगनर्स हैं, ज्योतिष अभी उन्होंने पढ़ना शुरू किया है, तो उनके लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि प्रेडिक्शंस करते समय हमें ग्रहों के कारक तत्वों के बारे में, वही ग्रह जब किसी राशि में बैठते हैं तो वो किस तरीके से रेडिएट करते हैं अपने एनर्जी को, और किस तरीके से वो आपके लिए शुभ या अशुभ रिजल्ट्स का निर्माण करते हैं, ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा कि अगर वो रिज़ल्ट आपके लिए शुभ है या अशुभ है तो क्या वो रिज़ल्ट आपको मिलेंगे भी कि नहीं मिलेंगे। ठीक है, देखिए ग्रहों का शुभ अशुभ होना एक अलग बात है, बट वो रिज़ल्ट आपको मिलेगा नहीं मिलेगा, वो जो डिलीवरी है, ठीक है, वो आपके लिए बना भी है कि नहीं बना है, वो आप तक पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा ना, ये डिसाइड करने के लिए उस भाव जिस हाउस पे वो क्रिएट हो रहा है, वो योग या वो वो स्थिति, उसका जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए ग्रह के स्टेटस हमें दो जगह हमें जानना ज़रूरी है, एक तो राशि पे और दूसरा उस भाव के ऊपर। तो ऋषियों ने बृहद पराशर शास्त्र की बात करें या फलदीपिका की बात करें, ऐसे डिफरेंट बुक्स में ना, उन्होंने इसको जज करने के लिए हमें कुछ पैरामीटर्स दिए हैं। लाइक हम ग्रह त्रिकोण में अगर बैठते हैं वन फाइव नाइन में, या केंद्र में है, या त्रिशाडय भाव में है, तो वो कैसे रिजल्ट देंगे, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसी सीरीज़ में आज हम बात करने वाले हैं सिंह लग्न के ऊपर, Leo Lagna के ऊपर। ठीक है, तो अगर आपका Leo Lagna है तो इस पर्टिकुलर लग्न में कौन सा ग्रह आपके लिए कारक ग्रह है, कौन सा ग्रह आपके लिए अकारक है, और कौन सा ग्रह आपके लिए मारक है। तो ये तीन स्टेटस आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। यही तीन स्टेटस को जब आप मर्ज करते हैं उस राशि के जो गुणधर्म लाइक वो ग्रह अगर उच्च का है, नीच का है, है ना, अगर आ, वो अस्त हो गया है, तो वो उसके अकॉर्डिंग वो मैलेफिक बेनिफिक रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। अगर Leo Lagna है तो सबसे पहले सूर्य की हम बात करते हैं। सूर्य क्योंकि लग्न का ही लॉर्ड बनता है, तो ये सूर्य रूल के अकॉर्डिंग लग्न का लॉर्ड वन फाइव नाइन के जो लॉर्डशिप है, अगर ये प्लैनेट जो होते हैं हमेशा कारक रहेंगे। तो सूर्य हमारे लिए Leo Lagna के लिए कारक कहलाएगा। इसके बाद बात करते हैं मंगल की। ठीक है, तो Leo Lagna के लिए मंगल जो है मार्स, वो नाइन्थ हाउस का लॉर्ड बनता है, दूसरा वो फोर्थ हाउस का लॉर्ड बनता है। ठीक है, तो मार्स यहाँ पर दो हाउस को ओन कर रहा है, ninth house and fourth house. Ninth house में इसकी खुद की मूल त्रिकोण साइन पड़ती है, तो जैसा कि सेम रूल वन फाइव नाइन की अगर वो ओनरशिप है तो वो प्लैनेट आपका कारक यहाँ कहलाने वाला है। तो सूर्य मंगल दोनों आपके लिए होगा यहाँ पर कारक ग्रह। इसके बाद जुपिटर की अगर बात करें गुरु, तो जुपिटर का जो मूल त्रिकोण साइन है वो अगेन यहाँ पर फिफ्थ हाउस में पड़ेगा, उसकी दूसरी राशि जो है वो अष्टम में पड़ रही है। ठीक है, अष्टम को हम लोग तटस्थ बोलते हैं, तो वो न्यूट्रल है, वो ना आपका कारक अकारक दोनों में नहीं आते हैं। बट इसकी जो मूल त्रिकोण जो राशि है धनु राशि है ना, वो फिफ्थ हाउस में है, इसलिए जुपिटर भी यहाँ पर आपके लिए एज अ कारक ग्रह आपके लिए कहलाया। उसके बाद बात करते हैं चंद्रमा की। तो चंद्रमा यहाँ पर ट्वेल्थ हाउस में है। ट्वेल्थ हाउस जैसे मैंने बताया, ट्वेल्थ हाउस भी एक आ, एक न्यूट्रल है, ठीक है। वो ना कारक है ना कारक है, वो डिपेंड करता है कि किस राशि में बैठा है, कैसे है, तो उसके अकॉर्डिंग उसको स्टेटस दिया जाता है। तो इस न्यूट्रल पोजीशन होने की वजह से और वो सन के साथ फ्रेंडली नेचर होने की वजह से यहाँ मैं सूर्य चंद्रमा को भी एज अ कारक ही फ़िलहाल ट्रीट करता हूँ, but depending on the position of moon वो स्टेटस चेंज भी हो सकता है यहाँ पे। ये हो गया आपका सूर्य, मंगल, गुरु और चंद्रमा, जो कि सब के सब अभी फ़िलहाल कारक हम लोग कहेंगे इसको। इसके बाद मैं बात करता हूँ अकारक ग्रह की। अगर हम बात करें, सबसे पहले हम बात करें शुक्र की, ठीक है। तो सिंह लग्न के लिए, Leo Lagna के लिए शुक्र दो प्राइम हाउसेस को रूल कर रहा है। पहला आपका थर्ड हाउस, दूसरा आपका टेंथ हाउस, ठीक है। थर्ड हाउस में आपका पड़ता है लिब्रा राशि और टेंथ हाउस में आपका पड़ रहा है टॉरस राशि, है ना, वृषभ राशि। तो त्रिषाढय जो भाव है, थर्ड हाउस, सिक्स्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस, इसमें अगर कोई राशि जाती है, इसमें किसी की ऑनरशिप अगर है तो वो अकारक ग्रह कहलाया जाता है। ये नियम है। तो इस नियम के अकॉर्डिंग जो शुक्र की जो मूल त्रिकोण राशि है तुला, वो खुद इस त्रिषाढय भाव में पड़ती है, इस थर्ड हाउस में पड़ता है, और उसकी दूसरी राशि जो है वो टॉरस, वो टेंथ हाउस में है। तो इसी वजह से हम थर्ड हाउस की रूलरशिप लिब्रा राशि होने की वजह से शुक्र को हम लोग यहाँ पर अकारक ग्रह का स्टेटस हम लोग देते हैं। सेम ऐसे ही बुध का हम बात करें, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी जो यहाँ पर है वो भी दो हाउसेस को रूल कर रहा है। पहला वर्गो साइन जो कि पड़ता है सेकंड हाउस में, और दूसरा जेमिनाई साइन वो पड़ता है इलेवेंथ हाउस में। सेकंड हाउस जैसे मैंने बोला कि ट्वेल्थ, सेकंड एंड एट्थ ये न्यूट्रल होते हैं, ये तटस्थ बोला जाता है इनको, ठीक है, ना ये कारक है ना ये कारक है। तो जो वर्गो साइन आपका सेकंड हाउस में पड़ रहा है ये तो हो गया न्यूट्रल, बट जो उसकी दूसरी साइन है जेमिनाई मिथुन राशि, वो पड़ती है इलेवेंथ में। इलेवेंथ हाउस भी आपका त्रिषाढय भाव का ही एक हिस्सा है, और इस त्रिषाढय भाव में इलेवेंथ हाउस सबसे ज़्यादा अकारक माना जाता है। तो बीइंग इस प्रिंसिपल होने की वजह से यही मर्क्यूरी को हम लोग अकारक में भी जोड़ते हैं। तो शुक्र और बुध ये दोनों ही आपके लिए हो गए अकारक। अब बात करते हैं शनि की। शनि यहाँ पर दो हाउसेस को रूल कर रहा है, सिक्स्थ एंड सेवेंथ, ठीक है। सिक्स्थ हाउस में इसका कैप्रिकॉन राशि, जिसको आ, हम लोग बोलते हैं आ, मकर राशि हो गया और दूसरा आपका हो गया सेवेंथ, जिसमें आपकी कुंभ राशि पड़ती है, ठीक है। सिक्स्थ हाउस भी त्रिषाडय भाव का ही पार्ट है, तो इसलिए हमने इसको भी अकारक में जोड़ा। और यही जो सैटर्न है वो सेवेंथ हाउस का भी लॉर्ड बनता है, मूल त्रिकोण राशि इसकी जो है सेवेंथ में पड़ रही है। इसीलिए बीपीएचएस में थर्टी फोर्थ नंबर चैप्टर की हम बात करें, अगर आप twenty nine and thirty eight श्लोक अगर आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर शनि को हमने यहाँ पे मारक भी जोड़ा है, ठीक है। सेकंड एंड सेवेंथ हाउस के जो लॉर्ड होते हैं वो मारक भी कहलाए जाते हैं। तो अगर ये प्रिंसिपल देखा जाए तो यहाँ पर शनि आपके लिए मारक हो गया। दूसरा बुध भी आपके लिए मारक बन जाता है, क्योंकि बुध का मूल त्रिकोण राशि जो है वो सेकंड हाउस में पड़ता है Leo Lagna के लिए। तो इसलिए अगर कंक्लूजन देखा जाए तो कारक ग्रह में आपके आए सूर्य, मंगल, जुपिटर, गुरु और आपका चंद्रमा, ठीक है। अकारक ग्रह में हमने काउंट किया यहाँ पर शुक्र को, बुध को, शनि को, और मारक ग्रह में हमने लिया शनि और बुध को। तो ये बीपीएचएस का जो थर्टी फोर्थ नंबर चैप्टर है उसमें श्लोका नंबर ट्वेंटी नाइन एंड थर्टी का अकॉर्डिंग ये हमने इसमें अंडरस्टैंडिंग निकाली, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं प्रेडिक्शंस के लिए, तो इसलिए बिगनर्स को ये नॉलेज होनी चाहिए। इसके साथ मैं आपको भावार्थ रत्नाकर का भी मैं कुछ आपका एक्सेप्शंस रूल्स इसमें मैं आपको काउंट कराऊंगा। कुछ सेलेक्टेड रूल्स हैं ये, लाइक इसी Leo Lagna के लिए अगर हम देखें सूर्य, बुध और मंगल अगर ये योग में है, सूर्य बुध मंगल अगर एक साथ हैं किसी Leo Lagna चार्ट में, या सूर्य गुरु और बुध एक साथ हैं, ठीक है, तो ये एक ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन बनाते हैं वेल्थ के लिए, ठीक है, धनी होने का योग है स्पेसिफिकली ये Leo Lagna के लिए। सेम भावार्थ रत्नाकर में एक और रूल हमको मिलता है कि अगर गुरु और शुक्र अगर एक साथ हैं Leo Lagna में कहीं भी बैठे हो, तो ये ना कुंडली में बनने वाले दूसरे योग भी ये ख़त्म कर देते हैं, है ना। They will destroy the other yogas which is present in the Leo Lagna. ये बहुत इंपॉर्टेंट है गुरु और शुक्र का एक साथ होना Leo Lagna में, ठीक है, ये बाकी योग को ख़त्म करता है। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग रूल हमको भावार्थ रत्नाकर में हमको मिलता है देखने के लिए। इसके अलावा भावार्थ रत्नाकर का एक और प्रिंसिपल ये बोलता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग, इसको समझना कि शुक्र को हमने यहाँ पर अकारक में हमने डाला है कि शुक्र अकारक ग्रह है Leo Lagna के लिए, बट भावार्थ रत्नाकर के जो ऑथर हैं वो उन आचार्य का ये मानना है कि यही शुक्र अगर Leo लग्न में अगर तुला राशि में होगा तो इसको हम लोग बोलते हैं कारक, ठीक है। यही शुक्र अगर वृषभ राशि में हुआ तो इसको हम लोग अकारक बोलते हैं। तो कहने का अगर सेंस हम निकालें ये, तो अगर ये शुक्र Leo Lagna में अगर तुला राशि में है तो वो कारक की तरह काम करता है, बाकी हर पोजीशन में वो कारक ही रहने वाला है। तो ये बड़ा एक्सेप्शन रूल है जो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, इसको आप ज़रूर आप नोट करना कि शुक्र Leo Lagna में कारक बनता है सिर्फ एक कंडीशन में, अगर वो लिब्रा साइन में अगर बैठा हो तो।
इसके अलावा एक और एक्सेप्शन रूल भृगु आपके भावार्थ रत्नाकर में आपको जो देखने को मिलता है वो ये कि सूर्य, बुध और मंगल अगर एक साथ हैं कॉम्बिनेशन में तो बुध की दशा में ये धन योग देते हैं, ठीक है, इसको भी आप टेस्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर शनि और मंगल, शनि मंगल को हम जानते हैं कि एनिमी है, ठीक है, हमेशा ये प्रॉब्लम्स ही क्रिएट करते हैं, बट भावार्थ रत्नाकर के जो ऑथर का ये मानना है कि अगर शनि और मंगल कुंडली में एक साथ हैं तो शनि के दशा में ना इस Leo Lagna वालों के लिए वो भाग्य और धन देता है, ठीक है, वो धन लाभ भी कराता है, वो उनके लिए फॉर्चून क्रिएट करता है, उनके लिए भाग्यवान उनके लिए बनाता है। कब? जब शनि मंगल एक साथ हों Leo Lagna के लिए। तो ये कुछ एक्सेप्शंस रूल्स मैंने आपको भावार्थ रत्नाकर के बताया, इसको भी आप जरूर ध्यान में रखिए। और Leo Lagna में केंद्र, त्रिकोण, त्रिषाढय कैसे फंक्शंस करते हैं उसको समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन से ग्रह यहाँ पर कारक, अकारक और मारक बनते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और Leo Lagna की जो ये कॉन्फ़िगरेशन है ये आपको समझ में आया होगा। कुछ अगर आपकी इसमें कोई डाउट्स हैं, कुछ क्लैरिफिकेशन आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में इसको एड्रेस करूँगा। Thank you.